अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन, कैसे हो बेटा, खैरियत से हो? हाँ भाई, तो इंतज़ार का लम्हा ख़त्म हो गया आप लोग के लिए। तो this is Asghar Khan from Chaajao, आप लोग से मुलाकात हो गई। और मुलाकात में तो एक तारुफ बहुत ज़रूरी है और दूसरा आप लोग भी अपने बारे में ज़रूर बताओगे किस स्कूल से बिलोंग करते हो, किस सिटी से बिलोंग करते हो। अब देखो हमारे पास पहली क्लास है आज, थोड़ा मैं बता दूं अपने बारे में, कुछ तुम लोग के बारे में भी पूछ लेता हूँ। Fatima, I am from super tech school from Samara city. Okay माशाल्लाह भाई। तो chaajao की टीम ने सिंध के मुख्तलिफ शहर के बच्चों को भी इकट्ठा करना शुरू कर दिया, ऐसे ही है ना भाई? चलें गुड। उस्मान पब्लिक से माज ऑल्सो, चलें वेरी गुड भाई। तो स्टार्ट करते हैं आज। देखो माई सेल्फ असगर खान मेरा नाम है और पिछले तकरीबन 18 साल से 18-20 साल से मैं ये काम कर रहा हूँ, पढ़ने पढ़ाने का काम शुरू हो गया मेरा। अच्छा, मास्टर्स किया मैं, फिजिक्स में ही मास्टर्स किया अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद पढ़ने पढ़ाने का एक सिलसिला जारी रहा और ये सिलसिला अभी तक कायम है। ये पहला एक नादिर मौका मिला हमें बच्चों के पास इस तरह जाने का। इससे पहले भी कुछ दो साल पहले एक काम ज़रूर किया था हम लोगों ने, जिसमें हम बच्चों के साथ लाइव गए थे और लाइव जाने के बाद ये था कि वो एक बहुत ज़्यादा एक्सपोजर इसलिए नहीं था क्योंकि उस वक्त दौर ऐसा नहीं था ना। अच्छा, अब जो दौर आ गया है कोरोना के बाद स्पेशली, तो बहुत अच्छा लगा हमें कि बच्चों के इंटरेक्शन हम लाइव क्लासेस में भी कर सकते हैं। ठीक है भाई, तो ये तो एक था कि हम पिछले 18-20 साल से मेरा काम ही यही यही कर रहा हूँ। इसी के दौरान तकरीबन ऑलमोस्ट 50,000 स्टूडेंट्स हैं मेरे, जो टीचर्स हैं जिनको मैंने मेंटोर किया, काम किया, उनको ट्रेनिंग दी और आज वो अल्हम्दुलिल्लाह मुख्तलिफ शोबेजात में अपनी टीचिंग का फरीज़ा सर अंजाम दे रहे हैं। इसी के साथ साथ अभी इस पूरे सेशन का मकसद क्या है, मैं क्या क्या चीज़ आपके पास लेकर आया हूँ। तो जो चीज़ मैं आपके पास लेकर आया हूँ उसमें अगर आप देखोगे ना तो आपको मेरी क्लास में और हमारी टीम की तरफ से एक लाइव क्लासेस तो बिल्कुल दी जा रही है। इस लाइव क्लासेस का सेशन हमारे पास स्पॉट ऑन है, फर्स्ट वीक है, लेकिन बच्चों को अच्छी तरीके से पता है कि भाई अब जो है ना हम लोगों ने इस लाइव क्लास को हम कंडक्ट कर सकते हैं और कैसे कंडक्ट करेंगे ये बात आप लोग को अच्छी तरह पता चलेगी। उसके बाद कोशिश करूंगा मैं अपनी क्लास में ही कि test सीरीज एक आप लोग के साथ शेयर किया जाए, जिससे जिसके साथ साथ आपको एनालाइज भी करके दूं कि बेसिकली आपने कैसे पढ़ना है, कैसे काम करना है और इस पूरे प्रोग्राम को हम आगे लेके कैसे जाएंगे। ऑब्वियसली फिर उसके बाद हम लोग ने डाउट क्लियरिंग सेशन रखना है। डाउट क्लियरिंग सेशन में ये ज़रूर होगा कि जब कभी भी हम किसी टॉपिक को, चैप्टर को कंप्लीट कर लेंगे तो मेरी पर्सनल कोशिश ये होती है कि उसको एक एक रिमाइंडर क्लास रख लिया जाए। उससे फ़ायदा ये होगा कि उस उस चैप्टर में फिर तुम्हारे पास जितनी भी डॉट डाउटफुल टॉपिक्स होंगे ना उसको हम क्लियर कर लेंगे। कोशिश करेंगे इसी क्लास में चैप्टर के साथ साथ हम उसके पास पेपर को भी कवर कर लें। एक बात ध्यान में रखना क्लास नाइन के स्टूडेंट खास तौर पर कि ये जो क्लास नाइन में अभी जो फिजिक्स की बुक आई है ना, ये क्लास नाइन के लिहाज से नई बुक है, लेकिन है ये एज इट इज मैट्रिक की आधी बुक तुम लोग को दे दी गई है। तो इसमें जब तुमसे मैं पास पेपर के बारे में बात करूँ ना, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना कि सर ये पास पेपर आप कैसे कराएंगे। तो पास पेपर कराएंगे ना यार, पास पेपर इसलिए कराएंगे क्योंकि इस कंटेंट जो आपके पास शेयर किया गया है आपके बुक में, जो कि टोटल नौ चैप्टर है, उन नौ चैप्टर में से पास पेपर में सवाल आए। हाँ, वो मैट्रिक क्लास में आते थे क्योंकि उस वक्त ये जो आपके पास बुक है वो मैट्रिक क्लास के हिस्सा था। तो ये बात बिल्कुल जहन से निकाल देना कि पास पेपर नहीं होगा, नई बुक होगी। भाई नई बुक क्यों है? नई बुक नाइन क्लास के लिए, मैट्रिक क्लास के लिए हमने जो पहले पढ़ते थे उसकी आधी बुक तुम्हारे पास आ गई, तो इसका पास पेपर भी मिलेगा, सारी चीजें मिलेंगी आप लोगों को। और बिल्कुल इंशाल्लाह हम पास पेपर का सेशन भी जरूर रखेंगे ताकि आपको बोर्ड के एग्जाम में कोई प्रॉब्लम नहीं आए, ठीक है। अब इसी के साथ साथ अगर मैं आपसे बात करूं तो हमारे पास आ, मेरे ibagrads का जर्नी स्टार्ट हुआ 2017 में। 2017 में सबसे पहले ibagrads को ज्वाइन किया था, फिर ibagrads का ये शॉर्ट वर्जन हमारे पास आ गया, ऑनलाइन वर्जन आ गया आ, हमारे पास chaajao के नाम से। तो chaajao में भी अभी इस प्रोग्राम को मैं लीड कर रहा हूँ और मेरी पूरी टीम को तो तकरीबन देख लिया आप लोगों ने, तीन तीन टीचर आपके पास आ गए। अब्दुल्ला भाई ने मंडे को क्लास लिया होगा, उसके बाद ट्यूसडे को हमारे हमजा खान भाई ने क्लास लिया होगा बायो की, और इसी के साथ साथ आप लोग के पास एक क्लास होगी कल जो कि अरसलान भाई ने लिया होगा, अरसलान रहमान भाई ने, ठीक है। तो उम्मीद है कि उन तमाम सब्जेक्ट को भी बहुत अच्छे तरीके से आप देख रहे होगे, पढ़ रहे होगे, उसको डिस्कस कर रहे होगे, ठीक है। अच्छा, इसी के साथ साथ अगर मैं आपसे बात करूँ ना मेरा बेटा, तो chaajao प्रोग्राम हमारा स्टार्ट करने का मकसद क्या था, हम लोग ने क्यों स्टार्ट किया chaajao प्रोग्राम को? तो chaajao में अब तक जो ऑनलाइन सिस्टम में जो हमारा काम आ चुका है वो ऑलमोस्ट हमारे पास तकरीबन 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 50,000 MCQs with video solution हमारे पास मौजूद है जो हमारे ऐप पर अब अभी करंटली है, ठीक है। इस 50,000 MCQs के वीडियो सॉल्यूशन ऑब्वियसली हमारे एक्सपर्ट टीचर ने बनाया, जिसमें उस MCQs को आप हमारे test सेक्शन में जाकर, प्रैक्टिस जोन में जाकर उसको अटेम्प्ट भी कर सकते हो और उसी के साथ साथ उस MCQs के डायरेक्ट लाइव एनालिसिस भी देख सकते हो और ऑब्वियसली फिर उसके वीडियो सोल्यूशन भी मौजूद है। अब अगर मैं सिर्फ क्लास नाइन के लिहाज से बात करूँ ना आपसे, तो क्लास नाइन में तमाम सब्जेक्ट के तमाम चैप्टर के बुक के MCQs हमारे ऐप पर मौजूद है विथ वीडियो सोल्यूशन, और हर चैप्टर के दो दो प्रैक्टिस test हैं और हर test में, हर प्रैक्टिस test में दस MCQs है। इसका मतलब है हर चैप्टर के 20 MCQs with video solution आपके पास मौजूद है। एक छोटी सी एग्जांपल मैं अपने लिए दे देता हूं। मैं क्लास नाइन में फिजिक्स को अगर मैं डिस्कस कर रहा हूं तो क्लास नाइन के फिजिक्स में मेरे पास नौ चैप्टर है। अगर ये नौ चैप्टर मेरे पास हैं तो इन नौ चैप्टर में अगर तमाम नौ चैप्टर को मैं दो प्रैक्टिस test से मल्टीप्लाई करा दूं तो अठारह प्रैक्टिस test बने। इन 18 प्रैक्टिस test को अगर मैं 10 से मल्टीप्लाई करा दूं तो ऑलमोस्ट 180 MCQs with video solution आपको मिल जाएंगे। ये बुक के अलावा है।
ठीक है, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट हो गया। फिर इसी के साथ साथ इसी के साथ साथ आपके पास लाइव एनालिसिस मिल जाएगा। जैसे ही आप test को एमसीक्यूज को क्या करोगे भाई, अपने अटेम्प्ट करने के बाद अपने रिजल्ट को सबमिट करोगे ना, तो तुम्हारे पास एक ग्राफ की सूरत में पूरा रिजल्ट आ जाएगा कि कहाँ कहाँ पर आपके वीक पॉइंट हैं और कहाँ कहाँ पे आपके स्ट्रॉन्ग पॉइंट हैं। स्ट्रॉन्ग पॉइंट है तो उसमें अल्लाह आपको नजर बद से बचाए, जहां वीक पॉइंट है ना तो वहां पर उसके वीडियो सोल्यूशन में डाउट क्लियरिंग सेशन भी आपको साथ साथ मिल जाएगा, फिर मसला नहीं होता। तो चैप्टर test हमारे पास बिल्कुल एज it is मिल जाएगा आपको, जैसे कि मैं यहाँ पर ऐसे बता रहा था, चैप्टर वाइज इस तरह मिल जाएगा। अच्छा, सब्जेक्ट मॉक test क्या होगा? तो जब आप पूरे test को अच्छे तरीके से पूरे बुक के एमसीक्यूज को अटेम्प्ट कर लोगे, उसको test को अटेम्प्ट करने के बाद सबमिट करा चुके होगे, तो फिर सब्जेक्ट मॉक test में जाने के बाद आप अपना test भी ले सकते हो। यहाँ पर भी जितने भी एमसीक्यूज मौजूद हैं उसका भी आपके पास वीडियो सोल्यूशन मौजूद है, तो फिर कोई मसला नहीं होता आपको। ठीक, इसी के साथ साथ अगर देखोगे तो ग्रैंड test, ग्रैंड test में बेसिकली पास पेपर है, ग्रैंड test में बेसिकली पास पेपर हैं और ये पास पेपर के एमसीक्यूज विद वीडियो सोल्यूशन यहाँ पर भी मौजूद, तो इसको आप अच्छे तरीके से देख लोगे। अभी तक chaajao के प्रोग्राम में हमारे ऐप पे ये सब चीज मौजूद, ठीक है, तो देर नहीं कर रहे हैं, chaajao ऐप को अच्छे तरीके से डाउनलोड कर लोगे और डाउनलोड करने के बाद प्रैक्टिस सेशन को जाकर आप वहां पर अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसी के साथ साथ अगर मैं तुमसे डिस्कस करूं तो एक एक बहुत अच्छी खबर ये है कि ऑल मैट्रिक बुक्स एमसीक्यूज मौजूद है, जैसे कि अभी मैं आपको बता रहा था विथ वीडियो सॉल्यूशन, और वीडियो सॉल्यूशन के साथ वो आप देखोगे तो वहां पर आपके लिए बहुत फायदा हो जाएगा। बच्चे क्या कोशिश करते हैं, देखो अभी तुम्हारे class 9 तक आने का मकसद क्या था, तो class 9 के आने का मकसद ये था कि class 9 में जब हम हम इतने लोअर लेवल पर आकर हमारे एप्टीट्यूड की टीम आकर पढ़ाना शुरू हो गई ना, तो ये बहुत जरूरी है आपके लिए कि आप इसकी इंपॉर्टेंस को समझें कि क्लास से एप्टीट्यूड यूनिवर्सिटी के test की तैयारी कराने के लिए बच्चों को जब हम डिस्कस करते हैं, बच्चों के साथ बातें कर रहे होते हैं, तो पढ़ाते वक्त हमें बहुत फील होता है ये सब कि बच्चे के class 9 में इसके साथ ना ये चीज ये चीज मसला था और इसको उस वक्त दूर कर दिया जाता तो बहुत अच्छा हो जाता। इन तमाम चीज को मद्देनजर रखते हुए आज class 9 पे खड़े होकर class 9 के बच्चों को पढ़ा रहे हैं। कल आज आप class 9 में, अगले साल इंशाल्लाह क्लास मैट्रिक में होंगे, फिर दो साल आपने इंटर करना है इंशाल्लाह chaajao ऐप से ही करोगे, ibagrads से ही करोगे, और फिर उसके बाद जब आप एप्टीट्यूड test में आओगे ना तो इंशाल्लाह आप उन तमाम बच्चों से बहुत बेहतर होगे जो कि अभी अभी हमारे लाइव सेशन में मौजूद नहीं है। मैं तुम्हें गारंटी ले सकता हूँ। इस टीम को लीड करने का मकसद या पूरी टीम बनाकर इस काम को स्टार्ट करने का मकसद ही यही था कि जो हमारे बच्चे डिस्कस कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, उसमें ना उसमें जो जो हमें कमी नजर आए ना, हम अपने बच्चों को नाइन क्लास से ही वो doubt clearing session career counselling के जरिए हम क्या करें, उनको आगे लेके चलें। और आगे लेके चलने से फायदा ये हो कि जब उनको अपने लाइफ में डिसीजन लेने का टाइम आए ना, तो फिर उसको परेशान ना हो, वो उनको पता हो यार कि मुझे इंजीनियरिंग करनी थी ना, तो क्लास नाइन और मैट्रिक से मुझे पता था कि मुझे मैकेनिकल करनी है या मुझे इलेक्ट्रिकल करनी है, या मैं तो सिविल में जाऊंगा और मुझे कराची में एक बुर्ज खलीफा बनाना है, है ना भाई। तो ये बहुत जरूरी होता है अपने अपने काउंसलर के जरिए कि आपको पता चल जाए कि आपके अंदर क्या छुपी हुई। अक्सर हम अपने बच्चों को ये देखते हैं, अक्सर अपने बच्चों को ये देखते हैं, नोट करते हैं कि सर ये जो हम लोग ने इंजीनियरिंग करनी है तो फील्ड कौन सी लें, अच्छा फील्ड कौन सी लें, तो फील्ड कौन सी लेना भाई जिसमें जिसमें सैलरी ज्यादा मिलती है। अब सैलरी ज्यादा मिलती है तो उसका मतलब क्या हो गया, एक बच्चा जो है सीएस का क्या कर रहा है भाई, वो सीएस के बी में एडमिशन ले रहा है, उसका अपना सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं है ना, उसको इंटरेस्ट है। तो जब किसी बच्चे को कंप्यूटर में इंटरेस्ट नहीं है ना, तो भाई सीएस ना ले। हाँ, किसी बच्चे को अगर मैकेनिक, उसको मैकेनिक ही बनना है, वो तो भाई मैकेनिकल डिपार्टमेंट ले ले, एक इलेक्ट्रिकल कार बना ले, काम कर ले भाई, कुछ तो कर लो, नया कर लो। लेकिन उसमें चक्कर ये होता है कि हम तो हम अपनी फील्ड को डिसाइड करते हैं जिसमें तनख्वाह ज्यादा मिलेगी, हाँ जिसमें पैसे ज्यादा हैं। भाई पैसे ज्यादा उस वक्त होंगे जब आप अपने काम में प्रोफेशनल होंगे, अच्छे काम करेंगे। तो अच्छा काम तो उसी वक्त करेंगे जब आप दिल से होगा काम, ठीक है। और दिल से काम वही होगा जब आप शौक से किसी फील्ड को क्या करेंगे, अडॉप्ट करेंगे। और उस वक्त अल्लाह ना करे कहीं नाकामी भी होती है, जब हम काम कर रहे होते हैं नाकामी हो जाती है, लेकिन दिल में बात होती है कि ये ये चीज तो मैं खुद, मैंने असगर खान ने ये फैसला किया था कि मुझे फिजिक्स पढ़ाना है, तो अगर किसी बच्चे को मेरा पढ़ाना समझ में नहीं आ रहा है तो मैं अपने ऊपर मेहनत करूंगा, क्योंकि ये डिसीजन मेरा है। मुझे ये देखना है कि इस बच्चे को मेरी कौन सी बात समझ में नहीं आए, तो फिर मैं अपने ऊपर मेहनत कर लूंगा, काम करना मेरे लिए आसान हो जाएगा। ऐसे ही ना भाई, ठीक हो गया, सही कह रहा हूँ, ऐसा होता है भाई। थोड़ा सा ना मुझे चैट बॉक्स में मुझसे बात करना है, सारे बच्चों ने यार बात करना है, मैं मैं कुछ खामोश बच्चों को नहीं पढ़ाऊंगा। चैट बॉक्स में मुझे रिस्पॉन्स करना है, यस और नो का अच्छे तरीके से डिस्कस करना है, ठीक है, बात जरूर करना। फातिमा जज़ाकल्लाह, फातिमा जज़ाकल्लाह भाई मुझे रिस्पॉन्स करना, और रिस्पॉन्स देने वाले बच्चों को तो मैं बहुत अच्छी तरह याद रखता हूँ, ठीक है। गड़बड़ बिल्कुल नहीं करनी, चैट बॉक्स में मेरी बात समझ में आ रही होगी तो बिल्कुल यस और नो में बिल्कुल जवाब देना है, ठीक है, ओके। अंशरा ओके हो गया, ठीक है। तो एक तरतीब तो हमारे पास से हैदर बाहू, चलो भाई एक और बच्चा आ गया हमारे पास। तो एक एक हमारे पास chaajao एक और प्रोग्राम। अच्छा, अब chaajao में जो test एनालिसिस है ना, वो तुम्हें तुम्हारे सेलफोन में इस तरह ऐसे अटेम्प्ट नजर आएगा जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन के जरिए दिया जाएगा। इसमें तुम अपने आप को एनालाइज कर सकते हो कि अभी तक कितने कोर्स तुमने पढ़ा, कितना कुछ आ चुका था। इकबाल जज़ाकल्लाह, तो कितना कोर्स आ चुका और कहाँ तक तुम जा सकते हो, ठीक है। चलें, एक तो ये तरतीब बन गई हमारे पास जिसमें हम लोगों ने chaajao ऐप के बारे में डिस्कस कर लिया कि ये chaajao ऐप अभी तक कर क्या रहा है। फिर उसी के साथ साथ देखोगे तो इस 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 टीम को बनाने का मकसद और इस टीम को हम लोग ने इन हीरो को कहाँ से सेलेक्ट करके लेकर आए, तो एक तो हमारे पास सबसे पहले ये वकास भाई हैं। ये वकास भाई हमारे पास ऑब्वियसली पहली क्लास है, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि तमाम टीचर को एक दफ़ा अच्छी तरह इंट्रोड्यूस करा दूँ तुम्हारे पास। ऑब्वियसली टीचर ने अपने बारे में बहुत अच्छा बता दिया होगा, लेकिन ये ये chaajao की चॉइस क्यों है, क्यों बोला गया कि भाई इसको रख लिया जाए हमारे पास, ये काम करेंगे। तो हमारे पास ये वकास भाई हैं, पिछले दस सालों से एप्टीट्यूड के हमारे पास से मैथ्स को डिस्कस कर रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, और एप्टीट्यूड को पढ़ाते पढ़ाते ऑब्वियसली आठ दस साल का इनका एक्सपीरियंस भी है। नाइन और मैट्रिक की क्लास को भी ये तकरीबन दस बारह साल से पढ़ा रहे हैं और एक वास्ट एक्सपीरियंस है और one of the very best in the market. बहुत ही काबिल टीचर और बहुत ही लायक टीचर, अपने बच्चों के साथ बहुत सिंसियर, जिस जैसा कि हम लोग ने पिछले छः सात सालों से देखा माशाल्लाह से। इसी के साथ साथ एक हमारे पास है मैथ्स के साथ साथ हमारे हम बायो के हमजा खान भाई, हमजा खान भाई एमफिल कर चुके हैं अपने बॉटनी में ऑब्वियसली, और माशाल्लाह से ट्यूसडे को ये आपके पास सेशन करेंगे, चार से पाँच का क्लास नाइन की क्लास ले रहे होंगे। एक तो ये हो गया, फिर उसके साथ साथ उसके साथ साथ माई सेल्फ खुद, अब मैं क्या पढ़ रहा हूँ क्या कराता हूँ ये तो आ, मुझे तुम लोग तारुफ करा दोगे बाद में, ठीक है, मैं अपनी तारुफ नहीं कराता, ठीक, अपने बारे में जितना बनाया तो बता दिया। हमारे अब्दुल्ला भाई हैं, ये अब्दुल्ला भाई कंप्यूटर साइंस का सब्जेक्ट पढ़ाएंगे तुम्हें, कंप्यूटर पढ़ा रहे होंगे, ये फदाइया कॉलेज में लेक्चरार है माशाल्लाह, और बहुत मेहनती टीचर हैं। मंडे को तुम्हारे साथ लाइव होंगे तुम्हारे पास से चार से पाँच में, और सॉरी तीन से चार में, और इसी के साथ साथ हमारे पास केमिस्ट्री के लिए अरसलान रहमान भाई हैं, ये भी आपके पास तीन से साढ़े चार में वेनसडे को रहेंगे, ठीक है। तो अच्छे तरीके से तमाम क्लास के स्केजुअल को अभी मैं उसको भी डिस्कस कर लेता हूँ आपसे, फिर उसके बाद हमने फिजिक्स को डिस्कस कर लेना, ठीक है। अपने टॉपिक भी स्टार्ट करना है। ये हमारी पूरी टीम है, ये हमारी एक मुकम्मल टीम है जिसमें ऑब्वियसली आपका एतमाद बहुत ज़रूरी है हमारे टीम के लिए कि इस टीम के ऊपर आपने एतमाद किया, आप आ गए हमारे ऑनलाइन सेशन में। और मज़ीद लाजमी है कि मैं आपसे ज़रूर रिक्वेस्ट करूंगा कि ये सेशन आप लोगों को बहुत अच्छा लग रहा है और बहुत अच्छे तरीके से बच्चे इंगेज हो रहे हैं माशाल्लाह से। तो मेरी वो ख्वाहिश होगी कि आप अपने स्कूल में, अपने कोचिंग सेंटर में, अपने सिबलिंग्स में और अपने सारे लोगों में जहाँ जहाँ तक आप जानते हैं ना हमारे इस इस क्लास के बारे में, उन तक हमारा पैगाम ज़रूर पहुँचाएं कि इस दिन ये क्लास हो रही है। ज़रूर बच्चा, ये फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास है, कोई मसला नहीं है, बस जूम को डाउनलोड करके लिंक में क्लिक करोगे आप आ जाओगे बिल्कुल। तो जब आ जाओगे तो आपके पास क्या होगा, आपके पास अब Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, इन पांचों दिन में जो तुम्हारी क्लासेस हो रही हैं उन क्लासेस को तुम अटेंड करो। अटेंड करने के बाद तुम्हें खुद ही डिफरेंस समझ में आ जाएगा कि क्या करना चाह रहे हैं, ठीक हो गया। तो एक टाइम पीरियड भी आप लोग के पास ऑब्वियसली आपके व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दिया गया होगा। फिर अब आते हैं हम क्लास नाइन के फिजिक्स में, जो कि अब पूरा साल मेरे आपसे ये ताल्लुक रहने वाला है, नाइन के फिजिक्स में होने क्या जा रहा है, ठीक है भाई। अब नाइन के फिजिक्स में होने क्या जा रहा है, तो हमारे जो बच्चे हैं ना माशाल्लाह से, ये जो बच्चे हमारे बड़े मासूम होते हैं नाइन वाले, इनको खेलना पड़ता है, इनको अपने खेल पे टाइम देना होता है, इनको कभी दरख्त से ना फल भी तोड़ना होता है, ऐसे ही ना शरारत करते हैं बच्चे। इसी के साथ साथ उनको कभी टेबल टेनिस, क्रिकेट, फुटबॉल और हॉकी भी खेलना होता है, अपनी एक्टिविटीज को बहाल रखना होता है। और उन तमाम एक्टिविटीज के साथ अगर तुम्हारा पढ़ाई भी बहुत अच्छे तरीके से मैनेज हुआ हुआ है ना, तो you are one of the very good student. हम कभी ये नहीं चाहेंगे कि हमारा जो स्टूडेंट है जो हमारे साथ एक दफा इंगेज हो जाए, वो पढ़ पढ़ कर जो है ना, पढ़ पढ़ कर क्या हो जाए, आधे अपने आप को बिल्कुल सेपरेट कर ले। ये बहुत मुश्किल काम होता है। तो पर्सनली मैं ये समझता हूँ, चाहता भी यही हूँ कि ये जो हमारा स्टूडेंट है ना, ये स्टूडेंट एक्टिवेट रहे, एक्टिव रहे, और किस में एक्टिव रहे, अपने अपने दूसरे करिकुलम में भी, जिसमें उसके स्पोर्ट्स हैं, उसके खेलने का टाइम है, उसके पढ़ने का टाइम है। और ये जो शुरू शुरू की क्लासेस है ना, इसमें मैं अक्सर, बल्कि शायद अब मेरी आदत ऐसी हो गई है कि तकरीबन मैं हर दफ़ा ये बात ज़रूर कहता हूँ कि a good students must have to manage their schedule. एक अच्छा स्टूडेंट को हर हाल में अपने स्केजुअल को मैनेज करना बहुत ज़रूरी है। उसके सोने का टाइम, उसके उठने का टाइम, उसके खाने का टाइम, उसके नमाज का टाइम, उसके पढ़ने का टाइम, दे आर ऑल फिक्स। उसके कहीं प्रोग्राम में जाने का टाइम फिक्स है। अगर मैं असगर खान हूँ और मुझे पता है कि मुझे रात नौ से ग्यारह बजे तक मुझे पढ़ना है, या मुझे पता है कि सुबह छः बजे से आठ बजे तक मुझे पढ़ना है, तो ये बात याद रखना है कि अगर उस टाइम पे मेरा कोई दोस्त मुझे बुलाने आ रहा है ना, तो वो मेरा दोस्त नहीं है। मैं अपने दोस्तों को ऐसे ही ट्रीट करता हूँ। ये मेरा टाइम है पढ़ने का, तो no compromise with my study. मुझे पढ़ना है और उस टाइम पे मुझे अपने आप को मैनेज करना है। बिल्कुल इसी तरह है कि अब एक टाइम है मेरा जिम जाने का, तो उस टाइम उस टाइम पे मैं जा मैं जिम जाऊंगा और उसमें मेरे कोई पढ़ाई वढ़ाई का टेंशन नहीं है मुझे। अब हो गया, मैं टाइम से पढ़ने वाला हूँ ना, तो मुझे स्कूल जाना है, मुझे अपनी लाइफ क्लासेस लेनी है, मुझे अपने अपने जिम जाना है, मुझे खेलना है, मुझे क्रिकेट खेलना है, मुझे हॉकी हॉकी खेलना है, फुटबॉल खेलना है, टेबल टेनिस खेलना है, बिल्कुल मैं खेलूंगा, लेकिन मैं अपने आप को सबसे पहले अपने आप का स्केजुअल बना लूंगा। अपने स्केजुअल बनाने के बाद जब मैं अपनी सारी चीज़ों को मैनेज कर रहा हूँ तो मेरे लिए बहुत आसान हो जाएगा और मैं एक्टिविटी में रहूंगा ना, तो मैं फ्रेश रहूंगा। मैं हर वक्त इसी तरह पढ़ाता रहूँ, पढ़ाता रहूँ, पढ़ाता रहूँ, ये तो मुमकिन नहीं है मेरे लिए। तो बिल्कुल मेरे लिए पॉसिबल नहीं है कि मैं कंटिन्यू किसी बच्चे को आठ आठ घंटा, दस दस घंटा बोलूँ भाई पढ़ते रहो। फॉर एग्जाम्पल तुम ओवरऑल पूरे साल का स्केजुअल बनाओ, तो ओवरऑल पूरे साल का स्केजुअल बनाओगे ना, तो उस स्केजुलिंग में मैं ये समझता हूँ कि मैं तुम्हें पचास घंटे में।
ऑलमोस्ट चालीस से नहीं फोर्टी फाइव से फिफ्टी आवर्स में मैं तुम्हें पूरी फिजिक्स पढ़ा दूंगा। तो पूरे साल में तुम्हें कितना चाहिए? पचास घंटे। मुझसे पचास घंटा पढ़ो, घर पे भी पचास घंटा पढ़ना, फिजिक्स पूरी। ठीक हो गया। अच्छा, मैं तमाम सब्जेक्ट में अगर पांच सब्जेक्ट ही ले लूं तुम्हें, तो पांच सब्जेक्ट के ढाई सौ घंटे बनते हैं। उस ढाई सौ घंटे में घर पे ढाई सौ घंटा पढ़ो, कितने हो गए? पांच सौ घंटे हो गए। ऐसा हुआ ना? एक तो गौर से सुनना, गौर से, अच्छे से, ठीक। तो पांच सब्जेक्ट में ढाई सौ घंटे, और उस ढाई सौ घंटे से टीचर का लेक्चर लेने के बाद तुम खुद घर पे ढाई सौ घंटा पढ़ लो, पांच सौ घंटे। इस पांच सौ घंटे को पूरे साल में तीन सौ पैंसठ दिन, पैंसठ दिन निकाल दो अपनी जिंदगी से, घूमो फिरो, मौज मस्तियां करो, इतवार है, संडे है, वीकेंड है, उसमें उसमें डिनर पे भी जाओ अपनी फैमिली के साथ, बहुत अच्छा लगता है मुझे, हाँ ऐसा ही है। लेकिन तुम रिलैक्स रहो। अब तुम्हारे पास तीन सौ घंटे और उधर छह सौ घंटे का काम है, पांच सौ नहीं मैं छह सौ घंटा ले लेता हूँ, तो रोजाना तुम्हें दो घंटे पढ़ते हैं। हाँ भाई बताओ, ये बात समझ में आई? हाँ एवरीवन, फातिमा, माज बेटा जी, ताहा, रोजाना, सुनैना भी आ गई। रोजाना कितने घंटे पढ़ने मुझे चैट बॉक्स में बताओगे सारे बच्चे? रोजाना कितने घंटे पढ़ने ऑप्शनल के लिए? रोजाना कितने घंटे पढ़ने? दो घंटे। हाँ टू आवर्स पढ़ने। अगर तुम रोजाना अभी से दो घंटे पढ़ना शुरू हो जाओ और कंपलसरी को ऐड कर लो, मैं भी बता रहा हूं, कंपलसरी को ऐड करने के बाद तुम रोजाना, चलो तुम चार घंटे पढ़ लो, नहीं तीन घंटे पढ़ लो, मैं तीन घंटे की गारंटी ले लेता हूँ। Study three hours a day. अगर तुम मुझसे प्रॉमिस कर लो ना कि तुम रोजाना तीन घंटे पढ़ लोगे, तो मैं तुम्हें गारंटी देता हूं तुम एग्जाम के एंड में रात को नहीं जागोगे। तुम एग्जाम के एंड में रात में तुम्हें जागने की जरूरत नहीं, मैं तुम्हें गारंटी लेता हूं। लेकिन शर्त यह है कि तुम आज से क्या तैयार कर लो, क्या पढ़ना है? रोजाना तीन घंटे पढ़ने, ओनली थ्री आवर्स। बस ये तीन घंटा तुमने पढ़ा और तुम्हारे सारे मामला गम दूर हो गए। कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है मैं बताऊंगा, chaajao बताएगी तुम्हें, chaajao ऐप में तुम्हें सब कुछ सारी डिटेल में शेयर करवाता हूँ, लेकिन वो तुम मुझसे प्रॉमिस कर लो ये सर मैं ये तीन घंटा पढ़ लूँ ना, फातिमा जज़ाक अल्लाह, अल्लाह आपको जज़ा खैर दे। टीचर की दुआएं लगती हैं, मैं अपनी जाहिर सी बात है मेरे यहाँ तक पहुँचने की एक वजह मेरे उस्ताद भी हैं, उनकी दुआएं मैं ज़रूर लेता हूँ, तो अल्लाह आपको जज़ा खैर दे। और ये बिल्कुल प्रॉमिस, और मेरा भी आपको, आप तमाम बच्चों को जो जो मुझसे प्रॉमिस करते हैं, जो जो मुझसे प्रॉमिस करते हैं ना, मैं गारंटी देता हूँ उनको कि तुम रोजाना तीन घंटे पढ़ने की अपने टाइम बना लो और तुम्हें रात में जागने की जरूरत नहीं है। तुम अच्छे बच्चों की तरह पढ़ोगे, तुम्हारी तुम्हारे ग्रेड्स भी अच्छे आएंगे, तुम्हारे मार्क्स भी अच्छे आएंगे, तुम हार्ड वर्क के साथ साथ स्मार्ट वर्क करना सीख जाओगे। मैं तुम्हें गारंटी इस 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 प्लेटफॉर्म से मैं तुम्हें हर चीज प्रोवाइड करूंगा इंशाल्लाह, इंशाल्लाह। ठीक हो गया। तो एक है माफ जज़ाकल्लाह, अंशरा ओके मेरा बेटा, एवरीवन चलें ओके। तो एक तो मेरे पास एक हल ये था कि भाई हम अपने सिलेबस को स्टार्ट करने से पहले अपने टारगेट को सेट कर लें। तो मेरा टारगेट तो यही है कि मैं अपने बच्चों को मोटिवेट ये कर दूं भाई वो तीन घंटा पढ़ेगा और तीन घंटा पढ़ने के बाद बस वो पूरे साल में अपना उसका स्केजुअल बना हुआ है, उसको पता है उसको चार घंटा स्कूल जाना है या पांच घंटे स्कूल जाना है, एक डेढ़ घंटे यहाँ क्लास लेनी है, तो पांच और दो कितना हो गया सात, और तीन घंटे घर में पढ़ना दस घंटा, और बकिया चौदह घंटा, उस चौदह घंटे में वो क्या करेगा भाई इंशाल्लाह, तो उस चौदह घंटे में वो क्या करेगा, उस चौदह घंटे में वो सोएगा छह से आठ घंटे, और छह से आठ घंटे वो खेलेगा, अपनी जिंदगी गुजारेगा, कभी फंक्शन में भी जाएगा, पार्टी भी करेगा, भाई सब कर यार, लेकिन पढ़ पहले। पहला काम सबसे पहले है कि अपनी स्केजुअल को बना लोगे, तो ये प्रॉमिस कर रहे हो ना सारे बच्चे स्केजुअल बना के आओगे, पक्की बात हो गई ना सारे बच्चों? ठीक, एक स्केजुअल वाली बात आ गई, थ्री आवर्स निकाल लेना है, अभी तो जून जुलाई की छुट्टियां चल रही हैं तुम लोग की, ठीक। उसके साथ साथ अब देखो, अब देखो हमें ना, हमें Sindh Board के कोर्स को कवर कर रहे हैं क्लास नाइन के। अच्छा, अब Sindh Board class nine का कोर्स कैसे कवर होगा और उसको हम कैसे डिस्कस करेंगे, तो इसके लिए देखो ये Sindh Board class nine का कोर्स हमारे पास 2023-24 का कवर करना है हमें पूरे साल में। तो इसमें क्या है, कितने चैप्टर्स हैं, कैसे डिस्कस होगा, कैसे हम इसको काम कर सकते हैं, ता, ताहा इकबाल जज़ाकल्लाह मेरे बेटा। तो इसके लिए मैं तुम्हें थोड़ी सी तरतीब बताता हूँ। देखो अगर मैं तुम्हें बुक दिखा दूं तो बहुत सारे बच्चों के पास अभी बुक ना हो, मे बी पॉसिबल है ना, अभी बुक नहीं होगी। तो ये जो बुक नहीं है ना, तो इन बुक को नहीं रहने की वजह से ये बुक की कवर देख लो, ये बुक का कवर है जो कि तुम मार्केट से देखकर इसको बिल्कुल परचेज कर सकते हो। और मैं तुम्हें अभी भी बता दूं, ऑब्वियसली ये हमारी टीम की ख्वाहिश है और बिल्कुल हम ये चाहते हैं कि हम आपको नोट्स प्रोवाइड करें, तमाम बेसिक मटेरियल प्रोवाइड करें, और क्योंकि क्लास बिल्कुल फ्री आपके लिए, आप बिल्कुल क्लास अटेंड कर सकते हैं, आप आ जाएं। तो ये जो नोट्स के मटेरियल हैं, test स्केजुअल हमारा है, उसके लिए आप एडमिन से बिल्कुल राब्ता कर सकते हैं, क्या तरतीब है हमारी वो एडमिन आपको गाइड कर देगी, ठीक है। अच्छा, अब उसकी तरतीब क्या है मेरा बेटा, तो सबसे पहला दोस्त आपका होना चाहिए आपका टेक्स्ट बुक। बुक पढ़ने की आदत डाल लो। ये जो ये जो तुम लोग मैसेजेस पढ़ते हो ना व्हाट्सएप पे, जितने मैसेजेस पढ़ते हो उतने अच्छे बुक पढ़ लोगे तुम सही बन जाओगे, मैं लिटरली बता रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहला प्रॉमिस क्या हो गया, क्या पढ़ोगे भाई एवरीवन? माज बेटा, चलो हैदर, फातिमा मेरे बच्चे, ताहा, एवरीवन, बुक पढ़ने की आदत। हाँ भाई, बुक पढ़ने की आदत। अंशर are you there मेरे बच्चे? डन, चलें ऑलमोस्ट बच्चे आ गए, जज़ाकल्लाह। हाँ, बुक पढ़ने की आदत। ये जो अच्छे बच्चे होते हैं ना, वो बुक को रीडिंग करते हैं, reading, it is just like a WhatsApp message, बिल्कुल ऐसी पढ़ ले भाई, लेकिन बुक नहीं पढ़ोगे तुम्हारा कंसेप्ट कभी क्लियर- बहुत अच्छे नोट से पढ़ो, मैं तुम्हें प्रोवाइड करूंगा, गारंटी दे रहा हूं। तुम जब एग्जाम देकर आओगे ना तो तुम्हें मैं नंबर वाइज ऐसे लिख के बता दूंगा, मैं तुम्हें ऐसे नंबर वाइज लिख के बता दूंगा कि ये देखो, ये ये पहला सवाल है, ये दूसरा है, ये तीसरा है, ये चौथा है। मैं गारंटी ले रहा हूँ इसकी, इंशाल्लाह हंड्रेड परसेंट मैं तुम्हें ऐसे बना के दे दूंगा पेपर, ये पेपर एग्जाम में आ जाएगा। लेकिन तुम एग्जाम में पेपर के लिए थोड़ी पढ़ लो। ओ भाई, वो एग्जाम में पेपर आया है, वो तो छह सवाल करने थे फॉर एग्जाम्पल आठ में से, तो वो वो छह सवाल पूरी बुक पूरी बुक थोड़ी है, तुम्हें बुक आनी चाहिए, मैं तुम्हें पूरी बुक पढ़ाऊंगा, ये गारंटी है तुम्हारी। ठीक हो गया। तो एक तरतीब तो ये बन गई। दूसरा, दूसरी तरतीब क्या होगी, तो इसमें हमारे पास कंटेंट मौजूद है। अच्छा, इन कंटेंट्स में देखो तो पहला हमारे पास है फिजिकल क्वांटिटी एंड मेजरमेंट, जिसको इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे आज में स्टार्ट कर लेंगे इंशाल्लाह। ठीक है, इसका इंट्रो जरूर दे दूंगा मैं आप लोगों को। इसी के साथ साथ आपको दूसरे में काइनेमेटिक्स मिलेगा, जिसमें हम आमतौर पर बॉडी के मोशन के बारे में बात कर रहे होते हैं। फिर साथ साथ हम डायनेमिक्स में बात कर लेंगे। ये दोनों ये दोनों Mechanics की ब्रांचेस हैं। उसके बाद टर्निंग इफेक्ट, टॉर्क के बारे में हम डिस्कस कर लेंगे। फोर्स एंड मैटर के बारे में बात करेंगे। ग्रेविटी क्या है, न्यूटन के ऊपर सेव करने वाली कहानी तुम्हें सुनाऊंगा, बहुत मजा आने वाला है तुम लोग को। प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर आमतौर पर हम डिस्कस करेंगे, एनर्जी सोर्सेज के बारे में, और फिर उसके बाद थर्मल प्रॉपर्टी ऑफ मैटर के बारे में हम बात करेंगे। ये टोटल नौ टॉपिक है जो कि हम लोगों ने डिस्कस करने हैं पूरे साल में। और पूरे साल में जैसे मैं तुम लोग से टाइम ले लिया, धीरे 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 जैसे जैसे जितना कोर्स टीचर आपको पढ़ाएगा घर पे जाके उतना ही पढ़ लेना। ठीक है, एक पैरामीटर तो तुम्हारे पास कंटेंट के लिहाज से हो गया। तो बुक की रीडिंग, अपनी नॉलेज को इंक्रीज करने के लिए रीडिंग करना, माफ जजाक अल्लाह, बेस्ट हो गया, ये, ये अच्छा कमेंट्स करता है, थैंक्स यार। चलो, और उसके बाद अब देखो हमारे पास सब्जेक्ट में हमारे पास मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन कैसे, हम इसको कैसे डिस्कस करेंगे, सब्जेक्ट के हवाले से कैसे अरेंजमेंट आएगी हमारे पास। तो मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन में अगर मैं तुमसे डिस्कस करूँ ना, तो मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन में आप देखोगे तो तुम्हारे पास एक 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 सब्जेक्ट है जिसमें ये फिजिक्स आ गया, और इसमें टोटल मार्क्स तुम्हारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से 75 है। ठीक है, जो कि तुम्हारे मार्कशीट में ये नंबर लिखा हुआ आएगा। इस इस टोटल मार्क्स में से ना इसको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया एक एक थ्योरेटिकल सब्जेक्ट में, जो कि तुम यहाँ पर लाइव क्लासेस में मुझसे पढ़ोगे इंशाल्लाह, और इस पूरे साठ नंबर की मैं आपको तैयारी करा दूं। ठीक हो गया एक। और दूसरा, तुम अपने स्कूल्स वगैरह में अपने प्रैक्टिकल्स कर रहे होगे और ये प्रैक्टिकल पंद्रह नंबर का आएगा। ये दोनों ऐड होकर तुम्हारे पास कितने बन जाएंगे बेटा, 75 नंबर हो जाएंगे, जिसमें से ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट अगर मैं तुमसे थ्योरी के बारे में बात करूं तो तुम्हें थ्योरी में मिनिमम तुम्हारे 58 टू 60 नंबर आने चाहिए, 55 प्लस आने चाहिए। टारगेट हमारा बिल्कुल बहुत हाई होना चाहिए। हाई वैल्यू टारगेट बनाओगे तुम्हारे लिए काम करना बहुत अच्छा हो जाएगा, आसान हो जाएगा। ठीक है, तो एक तरतीब हमारे पास ऐसे हो गई।
दूसरा अगर मैं और मैं तुमसे डिस्कस करूँ ना तो तुम्हारे पास और क्या हो गया, तो एक तो ये हमारे पास एक तरतीब बन गई ना। दूसरा हमारे पास क्या है मेरा बेटा, दूसरा अगर हमने इसके मार्क्स के वेटेज पे बात कर लें तो मार्क्स के वेटेज में एक एमसीक्यू आएगा। एमसीक्यूज हमारे पास बोर्ड के पेपर के लिहाज से ये 20% वेटेज है, मतलब बोर्ड में, बोर्ड के एग्जाम में तुम्हें 20% एमसीक्यूज मिलेंगे। और शॉर्ट क्वेश्चन आंसर अगर तुमको मैं दिखाऊं तो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर 40% है, डिस्क्रिप्टिव तुम्हारे पास लॉन्ग आंसर जो है वो 40% होगा, ठीक है। ये 12 मार्क्स के होंगे, ये 24 और 24, इन तमाम को ऐड करोगे 12 प्लस 24 प्लस 24, तो ये आपके पास 60 मार्क्स का पेपर बनेगा और 60 मार्क्स का ही टोटल नंबर है आपके पास, ठीक है। तो इसको एक तरतीब में देख लोगे। दूसरी तरतीब ये भी होगी हमारे पास कि इसी कंडीशन में अगर मैं आपसे कुछ पेपर पैटर्न के बारे में बात कर लूं तो पेपर पैटर्न क्या है, तो पेपर पैटर्न हमारे पास क्या हुआ, फिर इसकी एक तरतीब बता दो, पेपर पैटर्न में बता दो, पेपर पैटर्न में क्या होगा। अच्छा, पेपर पैटर्न में आ, हाँ बिल्कुल बिल्कुल वही वहीदुल हमाद बिल्कुल सही है, कह रहे हम। देखो हमारे पास पेपर पैटर्न में क्या है, तो सेक्शन ए में हमारे पास 20% है, it is always being multiple choice question ना। अब ये जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आते हैं ये आमतौर पर ये कंपलसरी होगा, इसमें कोई चॉइस नहीं मिलेगा। 12 सवाल दिए जाएंगे, 12 के 12 अटेम्प्ट करने, 12 सवाल दिए जाएंगे, 12 से 12 अटेम्प्ट करने। और इस एमसीक्यूज के लिए, इस एमसीक्यूज की प्रिपरेशन, इस एमसीक्यूज की प्रिपरेशन के बारे में अगर मैं तुमसे बात कर लूं तो इस एमसीक्यूज की प्रिपरेशन तुम कर सकते हो chaajao ऐप पर। अच्छा, chaajao ऐप से जाकर तुम एमसीक्यूज विथ वीडियो सॉल्यूशन देख सकते हो। तो एक तो ये तरीका हो गया, दूसरा ये कि क्लास में भी हम इसको डिस्कस कर लेंगे, हमें जब हम लोग ने डाउट क्लियरिंग सेशन रखने हैं तो उसमें भी ये बात कर लेंगे। दूसरा हमारे पास क्या है, सेक्शन बी। सेक्शन बी आमतौर पर 40% का है according to board point of view, board में हम लोग ने यही है। और ये शॉर्ट आंसर क्वेश्चन होता है। इस शॉर्ट आंसर क्वेश्चन में तुम्हें 8 सवाल अटेम्प्ट करने हैं, इस 8 सवाल में से तुम्हें दिए जाएंगे 12 क्वेश्चन। अच्छा, ये जो 12 सवाल है ना, इसमें समझो ये 12 सवाल तुम्हें 24 नंबर के दिए जाएंगे जो उसको तुम्हें अटेम्प्ट करने हैं। और, और अच्छे तरीके से ये, क्योंकि 8 सवाल आप अटेम्प्ट कर रहे हो ना, तो ये 8 सवाल 8 into three which is equal to 24, ये तो ठीक हो गया, ये it this belongs to this. लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट अगर मैं तुमसे ये बात कर लूं ना, तो ये बात तुम हमेशा याद रखना, हमेशा, कि यहां पे तुम्हें, तुम्हें क्वेश्चन आंसर भी मिलेंगे एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स मिलेंगे। इस न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस के लिए बुक के सॉल्व एग्जाम्पल जो बुक में मौजूद है, बुक के एक्सरसाइज के एंड में बुक के प्रॉब्लम 2 और एक पास पेपर, टोटल तुम्हें 3 तरीके से मैं प्रैक्टिस कराऊंगा।
और तुम बोर्ड के पेपर ऐसे ही करके आओगे जैसे मैं जिस कॉन्फिडेंस से मैं कह रहा हूँ। न्यूमेरिकल के लिए खास तौर पर एक बुक के एग्जाम्पल सॉल्व बुक के चैप्टर के सेंटर में मौजूद है, दरमियान में टॉपिक वाइज होता है। इसी के साथ साथ दूसरा बुक के चैप्टर के एंड में कुछ सवालात दिए जाते हैं बुक प्रॉब्लम के नाम से, जिसको आपको सॉल्व करने होते हैं, वो भी करा दूंगा। और इसी के साथ साथ पास्ट ट्वेंटी इयर्स में तुम्हारे बुक के टॉपिक के मुताबिक जितने भी तुम्हारे पास सवालात आ चुके हैं वो भी मैं तुम्हें करा दूंगा। ये, ये क्लास में ही हो जाएगा इंशाल्लाह, कोई टेंशन नहीं। तो ये न्यूमेरिकल से डरने नहीं, शुरू शुरू में बच्चे आ, हमारे बड़े भी माशाल्लाह से ना बातों कहता था, बोल देते बच्चों को बेटा साइंस तुमने ले लिया है, न्यूमेरिकल से डर लगेगा। और मैं तुम्हें सही बताऊं, मैं तुम्हें गारंटी देता हूं कि इस पूरे सेशन में जब मैं तुम्हें न्यूमेरिकल पढ़ाऊंगा ना, तो तुम अपने बोर्ड के पेपर में सवाल देखकर जवाब बताओगे सॉल्व करने से पहले, मेरी गारंटी है तुम्हें। और बिल्कुल ऐसी ही जैसे मैं तुम्हें बता रहा हूँ ना, मैं तुम्हें हर चीज का प्रूफ दूंगा ऑन रिटर्न, और जब मैं लिख के दे दूंगा ना तो मैं मुकर नहीं सकता हूँ, तो फिर आके पेपर मिला लेना क्या होगा, ठीक हो गया, तो वही जिंदगी में आसानी आ जाएगी। और सुन, दूसरा एक और, अब सेक्शन सी, सेक्शन सी हमारे पास डिटेल आंसर होते हैं, आमतौर पर लॉन्ग होते हैं। इस लॉन्ग में आप लोगों को चार सवाल अटेम्प्ट करने होंगे और इस चार में से छह सवाल आपको दिए जाएंगे। चार सवाल अटेम्प्ट करने के लिए छह सवाल आपके पास गिवन होंगे और ये भी चौबीस नंबर का होगा, तो हर सवाल तुम्हें, हर सवाल तुम्हें क्योंकि चार नंबर का है तो, तो इस चार को छह से मल्टीप्लाई करोगे ट्वेंटी फोर मार्क्स के। अब इसमें डेरिवेशंस टाइप होते हैं, इसमें डेरिवेशन आ सकती है तुम्हारे पास, इक्वेशन ऑफ मोशन आ सकती है, तो वो सारी चीजों को जब तुम देखोगे तो इंशाल्लाह तुम्हारे लिए बहुत आसानी आ जाएंगी, ठीक है। चलो एक सॉरी सॉरी सॉरी, इसको एक दफा देख लो, इसमें कोई क्वेश्चंस वगैरह है? ठीक है, इसमें कुछ क्वेश्चंस वगैरह है नहीं। चलो भाई, अब तो अब तो अब तो ये सारे चीजें हो गई। स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर को, लेक्चर को स्टार्ट कर लेते हैं मेरा बेटा। लेक्चर में आज हमारे पास सबसे पहला लेक्चर कौन सा है जी? आज हमारे पास सबसे पहला लेक्चर है जी बच्चे, चैप्टर नंबर वन में हम लोग ने Introduction To Physics के बारे में पहले बात कर लेनी। अब इंट्रोडक्शन ऑफ फिजिक्स के बारे में अगर मैं तुमसे बात करूं तो तुम्हारे पास सबसे पहली तरतीब क्या है, क्या कंडीशन आएगी उसमें? तो इंट्रोडक्शन ऑफ फिजिक्स में देखो सबसे पहले तुम्हारे पास क्या है, तो हम कहते हैं कि physics is the branch of science which observe the nature represent it mathematically, equation की सूरत में, कंक्लूड विद द एक्सपेरिमेंट, आमतौर पर उसको हम कंक्लूड कर देते हैं एक्सपेरिमेंट के जरिए। चैप्टर नंबर वन क्योंकि तुम्हारे पास फिजिकल क्वांटिटी एंड मेजरमेंट है तो इसको हम बहुत अच्छे तरीके से डिस्कस करेंगे। फिजिकल क्वांटिटी में फंडामेंटल और ड्राइव क्वांटिटी भी आ जाएगा, ठीक है, फंडामेंटल और ड्राइव क्वांटिटी भी आ जाएगा। और इसी में हम फिजिक्स से स्टार्ट करने जा रहे हैं। लेकिन दो चीज याद रखिएगा फिजिक्स के लिए, फिजिक्स के लिए एक तुम्हारे पास मैटर का होना और दूसरा एनर्जी, इन दोनों कंडीशन पे बात करेंगे और फिर इसके साथ साथ इनका म्यूचुअल इंटरेक्शन। बोलो यस और नो? जी भाई ऐसे ही है। हाँ भाई पक्की बात हो गई, मैं मैं डिस्कस कर रहा हूँ ना, अब, अब मुझे रिस्पॉन्स करोगे, टॉपिक शुरू हो गया भाई।
जितना मुझे सब काम कराना था करा चुका, अब तो मैं टॉपिक स्टार्ट कर लिया, ओके की रिपोर्ट आ गई, हाँ नोट्स वगैरह सब तुम्हें मिलेंगे, डजेंट मैटर, कोई कोई प्रॉब्लम नहीं है, बेस्ट हो गया माशाल्लाह, चलें अच्छा हो गया। तो एक हमारे पास ओके की रिपोर्ट है, बेहतरीन आ गया मास, ओके। तो एक हमारे पास फिजिक्स का इंट्रो मिला। अब फिजिक्स के इंट्रो के साथ साथ मैं थोड़ा सा इसका एक एक ब्रीफ हिस्ट्री तुम्हें यहीं पे डिस्क्राइब करते हुए चलूं, तुम्हारे लिए बहुत अच्छा हो जाएगा, काम अच्छा हो जाएगा। एक काम करने के लिए फिजिक्स और उसके ब्रांचेस को भी हम साथ साथ डिस्कस कर लेंगे तो और बेहतरीन हो जाएगा, ठीक है। नाउ अब अगर मैं इसी के साथ साथ तुमसे बात कर लूं इनके ब्रांचेस में, तो फिजिक्स में सबसे पहले हम बात करते हैं Mechanics पर। What do you mean by this mechanics? Mechanics क्या है, Mechanics को हम कैसे डिस्कस कर सकते हैं? तो हम बोलते हैं कि भाई Mechanics में ना सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि हम बॉडी के मोशन के बारे में बात करेंगे विथ और without reference to the force. With और without reference to the force में जब मैं with reference to the force के बारे में बात करूंगा ना, तो ये डायनेमिक्स हो जाएगा, जो कि आगे चैप्टर नंबर थ्री तुम्हें मिलेगा। और with reference to the force के बारे में बात करूंगा और without reference to the force के बारे में बात करूंगा तो ये काइनेमेटिक्स हो जाएगा, जो कि चैप्टर नंबर टू में मैं बात करूंगा। बोलो यस और नो। अभी मैं पीछे बताकर आया ना कि ये जो काइनेमेटिक्स और डायनेमिक्स तुम पढ़ोगे ना, ये Mechanics की ही ब्रांच है, और इस Mechanics की ब्रांच में तुम्हें with reference to the force बात होगी तो डायनेमिक्स, और without reference to the force की बात होगी तो मेरा बेटा क्या बन जाएगा, ये काइनेमेटिक्स, जो कि चैप्टर नंबर टू और चैप्टर नंबर थ्री में हम उसको डिस्कस करेंगे। नाउ सिमिलरली अगर मैं आपसे बात करूं इसी के साथ साथ, तो मेरे पास मेरे पास एक और कंडीशन इसी Mechanics में, the branch of physics is mainly concerned with the laws of motion and gravitation. तो what do you mean by this laws of motion? तो न्यूटन के लॉ बड़े मशहूर हैं, हम बिल्कुल डिस्कस करेंगे हम, ठीक है, आने वाले चैप्टर में फोर्स में हम डिस्कस करेंगे उसमें जाकर। तो न्यूटन के लॉ के बारे में बात करना है और कुछ ग्रेविटेशन के बारे में बात करना है कि ये अर्थ जरूर मौजूद है हमारे पास, लेकिन अर्थ के अराउंड कौन मूव कर रहा है, मून मूव कर रहा है, प्लैनेट्स मूव कर रहे हैं, अर्थ खुद इटसेल्फ सन के अराउंड मूव कर रहा है। तो ये कब होगा, कैसे काम करेगा, इसका टाइम पीरियड कैसे निकलेगा, क्यों मूव करता है, न्यूटन लॉ ऑफ ग्रेविटेशन में हम इसको जाके बात करेंगे। ओके की रिपोर्ट है, बोलो Mechanics क्लियर हुआ, Mechanics की डेफिनेशन क्लियर हो गई, यस और नो एवरीवन मेरा बेटा? ओके फातिमा जजाकल्ला, बेस्ट हो गया यार, क्या बात है, जबरदस्त भाई। इतने इतना अच्छा तुम लोग रिस्पॉन्स करोगे ना तो मैं तुम्हें सही बताऊं, पढ़ोगे और छा जाओगे भाई, ऐसा होने वाला है, जबरदस्त हो गया माशाल्लाह, बेहतरीन बेहतरीन हो गया। चलें एक तो एक तो ये हमारे पास है, चलें Mechanics वाली बात आ गई। तो Mechanics में हम बॉडी के मोशन के बारे में बात करेंगे। अगर with reference to the force होगा तो डायनेमिक्स बन जाएगा, without reference to the force होगा तो काइनेमेटिक्स बन जाएगा। और इसी के साथ साथ हम लॉज ऑफ मोशन पे भी बात कर लेते हैं Mechanics में, और ग्रेविटेशन लॉ के बारे में भी बात कर लेंगे, जैसे कि न्यूटन के लॉज। फिर आगे देखो, आगे अब हमारे पास है, देखो बेटा Thermodynamics.
अच्छा, Thermodynamics क्या है? तो Thermodynamics में अगर मैं डिस्कस करूँ ना, तो Thermodynamics में हमारे पास एक कंडीशन ऐसे जरूर बन जाएगी जिसमें हम बोलते हैं कि Thermodynamics deals with the heat and temperature and their relation to energy and work. बहुत अच्छे तरीके से ऐसे समझो, जब हम Thermodynamics के बारे में बात करते हैं ना, तो आसान अल्फाज में हम एक वर्किंग इंजन के बारे में बात करते हैं, वर्किंग इंजन के बारे में बात करते हैं। सेकेंड ईयर का टॉपिक है, ठीक है, इसको हम ऑब्वियसली सेकेंड ईयर में जाके पढ़ेंगे। एक कार्नोट्स इंजन वर्किंग इंजन है, कैसे वर्क कर रहा होता है। तो एक इंजन को वर्क कराने के लिए हम क्या करते हैं, हमारे class 9 के बच्चे के जहन में वो वर्किंग इंजन कैसे डेवलप हो सकता है, तो आसान है ना यार, मैं तुम्हें ऐसे समझाता हूँ। देखो, एक इंजन है जिसमें सिंपल आप पेट्रोल इस्तेमाल करते हो, एक इंजन है जिसमें डीजल इस्तेमाल करते हो, एक इंजन ऐसा भी है जिसमें तुम पेट्रोल की जगह हाई ऑक्टेव भी इस्तेमाल कर सकते हो, और एक तुम्हारे पास गाड़ी ऐसे भी है जिसमें तुम अब पेट्रोल के साथ साथ, पेट्रोल नहीं है तो उसको सीएनजी किट लगा लो और वहां पे सीएनजी भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब मैं तुम्हें समझाता हूँ क्या क्या। एक तुम्हारे पास पेट्रोल आ गया, दूसरा तुम्हारे पास क्या आ गया डीजल, फिर हाई ऑक्टेव, फिर, अ, सीएनजी आ गया। ये सब किसी इंजन में इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन इंजन इस्तेमाल क्या कर रहा है ये पहला सवाल है। तो इंजन बेसिकली क्या कर रहा है, इन तमाम फ्यूल की सूरत में जो तुम प्रोवाइड कर रहे हो इसको जला रहा है, हीट प्रोड्यूस कर रहा है और काम कर रहा है और गाड़ी चल रही है। बोलो यस और नो। ये बात मेरी समझ में आ रही नहीं आ रही? हाँ, बैटरी भी हो गई अब तो, बिल्कुल ऐसी ही, माफ जज़ाकल्लाह। बोलो ऐसे ही ना, ये बात समझ में आई नहीं आई? ओके की रिपोर्ट आ गई। हाँ बिल्कुल ऐसे ही है कि यार ये बात तो है कि इंजन में, आ, हम सीएनजी किट लगा लें तो गैस डाल लें गाड़ी चल रही है, पेट्रोल डाल लें गाड़ी चल जा रही है, है ना, और फिर हाई ऑक्टेव डाल लें गाड़ी चल रही है। तो ये क्या है, डीजल इंजन बिल्कुल अलग हो गया। लेकिन ये जो फ्यूल हम इस्तेमाल कर रहे हैं, ये बेसिकली फ्यूल क्या कर रहा है, इन तमाम इंजन इन तमाम फ्यूल को जला रहा है, हीट प्रोड्यूस कर रहा है और उस हीट से इंजन काम कर रहा है। जैसे कि छोटी सी मिसाल मैं तुम्हें दूं, दिसंबर का महीना है, फजर का टाइम है, और, और दिसंबर का महीना आ गया, फजर का टाइम भी आ गया, और अब, अब फजर का टाइम तकरीबन, तकरीबन छः साढ़े छः, और ये चलो मैं मान लिया साढ़े छः, और मैं नमाज पढ़कर आके ना फौरन मैं क्या कर रहा हूँ, मैं फौरन की अपनी गाड़ी को स्टार्ट कर रहा हूँ। क्या होगा बेटा बता, देख, या तो मैं सेल्फ स्टार्ट करूंगा या फिर मैं बाइक स्टार्ट कर रहा हूं तो किक लगाऊंगा। पहली दफा में गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। क्यों नहीं होगी बताओ भाई? पहली दफा में गाड़ी स्टार्ट नहीं होती, क्यों? क्योंकि इंजन का टेम्परेचर जो है ना वो सराउंडिंग के टेम्परेचर से कम है। उसकी मैं एक, एक मिसाल देता हूं तुम्हें। तुम लोग अपने अपने घर में बैठे हुए हो, बुक कॉपी रजिस्टर है, उसको उठाओ, उसके नीचे हाथ रखो, कोल्ड फील होगा, चेक कर। तमाम बच्चे मुझे रिस्पॉन्स करना।
तमाम बच्चे जो रजिस्टर जो बुक तुम लेकर बैठे हो उसको उठाओ और उस जहां पर रजिस्टर था वहां पे हाथ रखो, कोल्ड फील होगा। बोल यस और नो, ऐसा हुआ ना? हाँ अंशरा जज़ाकल्लाह, क्या बात है, फातिमा तो जबरदस्त, आयशा ओके की रिपोर्ट है यार, बिल्कुल ऐसा हुआ ना। अलिजबा, हाँ ये लॉ ऑफ Thermodynamics भाई होगा, बिल्कुल होगा, कंफर्म होगा, ऐसे ही है। तो वो कोल्ड फील होगा। इसका मतलब है इंजन का टेम्परेचर, इंजन का टेम्परेचर सराउंडिंग के टेम्परेचर से कम है। इंजन उस वक्त तक काम नहीं करेगा जब तक उसका टेम्परेचर सराउंडिंग के बराबर या ज्यादा ना हो जाए। तो हमने एक दफा किक लगाई, नहीं हुआ, दो, तीन, चौथी दफा में हो गया। तो जैसे जैसे मैं किक लगा रहा हूं ना, इंजन के पार्ट्स आपस में रब करके हीट अप हो रहे हैं, हीट अप हो रहे हैं, और जैसे जैसे उसका टेम्परेचर सराउंडिंग के टेम्परेचर से ज्यादा हुआ, इंजन वर्किंग करना शुरू हो गया। बोलो यस और नो। ओके की रिपोर्ट आई। ऐसे ही है, ऐसे ही है करण मेरा बच्चा, फातिमा क्या बात है, जबरदस्त, हैदर क्या बात है भाई, जबरदस्त, ए वन, ए वन हो गया, परफेक्ट। तो ये Thermodynamics का एक पैरामीटर जो मैं तुम्हें समझाने की कोशिश कर रहा था, उम्मीद है कि बहुत अच्छे तरीके से तुम्हें समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट, उसके बाद अगली कहानी सुनो मेरा बेटा। अगली कहानी हमारे पास क्या है, हमने कहा Electricity, और कुछ शरारती बच्चे क्या करते हैं, क्या करते हैं भाई, ये देखिए, देखिए कुछ शरारती बच्चे बिजली से खेलने, ये, ये हशर नशर होने वाला बेटा, कभी भी करंट से नहीं खेलना, ऐसे ही मरूम हो जाओगे। तो ये बदतमीजी नहीं करनी है बेटा, ख्याल करना है कि कहाँ पे क्या तुम कर सकते हो। तो तुम्हें, तुम्हें मैं थोड़ा सा फील कराता हूँ। आजकल बड़ा सीजन है, गर्मियों की छुट्टी चल रही है, कहाँ जाना है? हाँ गर्मी की छुट्टी चल रही है और वो फैमिली का प्रोग्राम बन गया, करली झील जा रहे हैं भाई, हाँ करली जा रहे हैं, कोई वाटर पार्क जा रहा है। अच्छा ये सारी वो जगह हैं, या सीवी वगैरह जा रहे हैं हम, ये सारी वो जगह अक्सर इन, इनके रास्ते में ना हमारे पास हाई टेंशन का वायर हमें दिखता है, और अगर हम दिन के टाइम जा रहे होंगे तो हमें, हमें स्पार्क करने की आवाज आती है, और रात के टाइम जाते हैं ना तो वो बिजली स्पार्क करते हुए हमें नजर आता है, क्योंकि रात में रोशनी कम होती है। बोलो यस और नो, ऐसा होता है ना। तो हम करते क्या है, हम बोलते हैं electricity is the study and property of charges at rest, rest position में एंड मोशन। अच्छा रेस्ट पोजीशन में अगर Electricity है, रेस्ट पोजीशन में अगर Electricity है तो ये सिर्फ इलेक्ट्रिक फील्ड बनाएगा। क्या बनाएगा भाई? Electric field. सेकेंड ईयर में, सेकेंड ईयर में इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का टॉपिक पढ़ोगे, तुम मैट्रिक में जाओगे तो मैट्रिक में जाकर तुमने, आ, चैप्टर नंबर 10 पढ़ना है, मैट्रिक का चैप्टर नंबर 10 11 है, सॉरी थैंक यू, तो, अ, 11 पढ़ना है। चैप्टर नंबर 11 में मैट्रिक में तुम्हें टॉपिक नंबर 2 पढ़ना है, कूलम्स लॉ। उससे पहले मैं इंशाल्लाह, इंशाल्लाह तुम्हें इलेक्ट्रोस्टैटिक्स की एक कंडीशन कहानी सुनाऊंगा जहां पर चार्ज रेस्ट पर होगा ना तो सिर्फ इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे प्रोड्यूस करता है, एक पैरामीटर। लेकिन चार्ज जब मूव करता है ना तो इसके दो कंडीशन आ जाती है। अगर यूनिफॉर्म वेलोसिटी में तो मैग्नेटिक फील्ड इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों, लेकिन अगर एक्सेलरेट कर रहा है चार्ज तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी, मैग्नेटिक फील्ड भी और एक्सरेज भी बना देगा। सर ये एक्सरेज वाली कहानी कहाँ से आ गई? सेकेंड ईयर में पढ़ाऊंगा, परेशान नहीं होना, ठीक है, छोड़ना तो नहीं है अभी तुम्हें, पहली क्लास है मेरी, लेकिन पढ़ाऊंगा सब कुछ। तो चार्ज रेस्ट पर है, इलेक्ट्रिक फील्ड, चार्ज मूव कर रहा है, electric field, magnetic field uniform velocity में, चार्ज एक्सेलरेट कर रहा है, electric field, magnetic field, X-rays भी बनाऊंगा, ठीक है। अब एक्सरेज बनाने के लिए कूलिज ट्यूब इस्तेमाल करते हैं, ये भी पढ़ाऊंगा इंशाल्लाह सेकंड ईयर में, तो फिर पता चल जाएगा कि जब हम हॉस्पिटल जाते हैं ना तो एक्सरेज रूम में बाहर लिखा रहता है डेंजर, अंदर जाना मना है, है ना, अंदर जाना गैर मुताल्लिका अफराद अंदर ना जाएं, ऐसे ही है ना भाई। तो एक्सरेज हार्मफुल रेज होते हैं, ठीक, इसको अच्छी तरीके से देख लीजिएगा। और इसी के साथ साथ स्टूडेंट देखोगे तो तुम्हारे पास क्या होगा, it is concern with the phenomena and effect related to the electric charge, phenomena of effect और related to the electric charge, जैसे कि मैं अभी तुम्हें बता दिया। जी जी जी, वेलोसिटी क्या है? हाँ बिल्कुल करण बेटा, वेलोसिटी क्या है अभी अगले वाले चैप्टर में आएगा काइनेमेटिक्स में, डजंट मैटर। ये वेलोसिटी वो है जब तुम गाड़ी ड्राइव कर रहे हो, उसकी, उसकी एक डायरेक्शन है, स्पीड भी है, स्पीड विद डायरेक्शन वेलोसिटी। बोल करण, यस और नो? करण बेटा किसी भी एक कमेंट्स को मैं जाने नहीं दूंगा, लेकिन ये सवाल अच्छा किया। तो, तो तुम करण गाड़ी चला रहा है with, with speed and particular direction, अल्लाह ना करे एक्सीडेंट नहीं होना चाहिए, तो पर्टिकुलर डायरेक्शन विथ स्पीड मेरे पास वेलोसिटी कहलाएगा, आगे जाके हम जरूर बात करेंगे इस पे, ठीक हो गया। तो एक कंडीशन तो हमारे पास ये आ गई। फिर दूसरे में अगर मैं तुमसे इसी में बात करूं ना मेरा बेटा, तो अब हम बात कर लेंगे कुछ Magnetism पे। क्या करते हैं बचपन में ना, क्या शुगल करते हैं बच्चे देखना, तो वो हमारे बच्चे कहते हैं चंबुक, है ना, याद आ रहा होगा। और, और, और दोस्ती यारी में कैसा चल रहा होता है सीन, ये, ये भी मैं तुझे सुना, सुनाता हूँ, देख, देखना भी, देख, ये देख, ये बॉक्स है, ये बॉक्स ने तुम्हारे डेस्क में, स्कूल में जो डेस्क है ना उसमें बैठा हुआ बच्चा, अब शरारत क्या करता है सुनना, एक घर से लाएगा अपने मैग्नेट और इस मैग्नेट को नीचे रखेगा, ऐसे ऐसे रखेगा, है ना, और ऊपर एक मैग्नेट रख के अपने दोस्त को क्या बोलेगा, बेटा मैं इसको हिला दूंगा। और हिलाएगा कैसे, नीचे मैग्नेट को मूव करेगा ना, तो मैग्नेटिक फील्ड से ये ऊपर वाला भी इसके साथ साथ मूव करेगा, नाश्ते की शर्त जीत जाएगा। बोले ऐसा होगा ना, मात ऐसा होता है नहीं होता, ऐसा होता नहीं। इसका मतलब देख मैग्नेटिक फील्ड ना इससे पास होगी, लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होगी। इलेक्ट्रिक फील्ड तो एक बारीक से तार के ऊपर वो प्लास्टिक की कोटिंग होती है तो करंट नहीं लगता। जैसे, जैसे मैं कोई तार पकड़ लूं, ये देखो, ये देखो, ये मेरे पास है, अल्लाह जाने कोई तार है, कोई तार वार दो, ये देखो, देखो ये तार है ना, अब अल्लाह जाने नजर आ रहा है, ये, ये तार में पकड़ लिया। अब इसका वोल्टेज कम जरूर है, लेकिन इसमें एक प्लास्टिक का कवर जरूर है, अब वो करंट मुझे लग नहीं रहा। ये देखो, ये एक तार है, तार दिखाने का मकसद है कि इसको अगर मैं किसी स्विच के साथ कनेक्ट कर दूं और कनेक्ट करने के बाद हाथ से पकड़ लूं, करंट नहीं लगेगा, ऐसे ही होगा ना। लेकिन अगर इसको मैं यहां से पकड़ लूं बेटा, यहां से देख, मरहूम होने का चांस है, ये देखिए यहां से, ऐसा होगा ना। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए इसका मैग्नीट्यूड कम होता है, मैग्नेटिक फील्ड के लिए ज्यादा होता है। जैसे स्कूल में एक और शरारत होता है, घर पे भी होता है, दो मैग्नेट ले आओ, दोनों का पोल एक दूसरे के करीब ऐसे करो, रिपल्जन फील होगा, ऐसा होगा ना। लेकिन दोनों का नॉर्थ और साउथ लाओगे तो अट्रैक्शन हो जाएगा, बोलो यस और नो, ऐसे ही है। तो ये मैग्नेटिक फील्ड हमारे पास इस कंडीशन में नॉर्थ से साउथ जारी होती है। ऑब्वियसली ये थोड़ा सा सेकेंड ईयर में इसके पार्ट जरूर बनता है, या मैट्रिक्स में इसको ज्यादा डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो आज तक यहीं रखें। आज का लेक्चर कैसा लगा ये बता बेटा। हाँ, आज का लेक्चर कैसा लगा, अपने अपने रिस्पॉन्स दे दो, ठीक है। आज तक इतनी रखते हैं, इंशाल्लाह यहीं से कंटिन्यू करेंगे, अब तो हमें, हमें रुकना नहीं है। तमाम बच्चे मुझे रिस्पॉन्स करेंगे भाई, जितना अच्छा तुम्हें लेक्चर लगा ना मुझे चैट बॉक्स में बताओगे, उतनी मेहनत करके आऊंगा तुम लोग के लिए। क्या बात है, जबरदस्त, चलें बेहतरीन हो गया। तो अच्छे तरीके से टाइम टेबल बना के आओगे, बहुत अच्छे से टाइम टेबल बना के आओगे, अपने स्केजुअल बना कर आओगे। जिस बच्चे को प्रॉब्लम होगी होगी मुझसे डिस्कस करोगे, इंशाल्लाह तुमसे मेरी मुलाकात होगी अगले जुमरात को। जज़ाकल्लाह, अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।